Friends नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का, आप सभी व्यूवर्स का welcome करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आई जी टी वी नेटवर्क पर। फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेकर आए हैं स्पेशल सीरीज़ के अंतर्गत साप्ताहिक राशिफल, your weekly horoscope. और ये जो साप्ताहिक राशिफल है यह है सोमवार उनतीस अगस्त दो हज़ार बाईस से लेकर के रविवार चार सितंबर दो हज़ार बाईस तक का। और इस साप्ताहिक राशिफल में हम बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल के साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय। और ये जो राशि अनुसार उपाय होंगे ये गणेश उत्सव के, जो ग्यारह दिन का गणेश उत्सव है उसके उपाय होंगे गणेश जी से संबंधित। इसके साथ साथ आपको बताएंगे तीन विशेष पर्व से संबंधित उपाय जो सप्ताह के विशेष पर्व हैं। बात करेंगे हम इस साप्ताहिक राशिफल में ग्रह और गोचर की, पूरे सप्ताह भर के गोचर का, ग्रहों का हाल बताएंगे आपको, बताएंगे आपको विशेष पर्वों के बारे में और जानकारी देंगे आपको इस सप्ताह के शुभ योगों के बारे में। तो चलिए साप्ताहिक राशिफल की शुरुआत करते हैं। और ये जो साप्ताहिक राशिफल है ये है सोमवार उनतीस अगस्त दो हज़ार बाईस से रविवार चार सितंबर दो हज़ार बाईस तक का। तो चलिए सबसे पहले बात करेंगे ग्रह और गोचर की। इस सप्ताह सूर्य का सफर सिंह राशि में मघा नक्षत्र के चौथे चरण से सिंह राशि में ही पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र के दूसरे चरण तक रहेगा। चंद्रमा का सफर सिंह राशि में उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र से धनु राशि में मूल नक्षत्र तक रहेगा। मंगल का सफर वृष राशि में रोहिणी नक्षत्र के पहले चरण से रोहिणी नक्षत्र के दूसरे चरण तक रहेगा। बुध का सफर कन्या राशि में उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र के चौथे चरण से हस्त नक्षत्र के दूसरे चरण तक रहेगा। गुरु का सफर वक्रीय चाल से मीन राशि में उत्तर भाद्रपद नक्षत्र के तीसरे चरण से आगे बढ़ेगा। शुक्र का सफर कर्क राशि में अश्लेषा नक्षत्र के चौथे चरण से सिंह राशि में मघा नक्षत्र के दूसरे चरण तक रहेगा। यानी कि शुक्रदेव जो है वो राशि परिवर्तन करेंगे और ये करेंगे बुधवार इकतीस अगस्त दो हज़ार बाईस को शाम को चार बजकर उनतीस मिनट पर। शनि का सफर उल्टी चाल से मकर राशि में धनिष्ठा नक्षत्र के दूसरे चरण से आगे बढ़ेगा। बात करते हैं विशेष पर्वों के बारे में। इस सप्ताह मंगलवार तीस अगस्त को वराह जयंती और हरतालिका तीज मनाई जाएगी। बुधवार इकतीस अगस्त को विशेष पर्व गणेश चतुर्थी मनाया जाएगा और इसी के साथ ही ग्यारह दिन का गणेश उत्सव प्रारंभ हो जाएगा। गुरुवार एक सितंबर को ऋषि पंचमी और स्कंद षष्ठी मनाई जाएगी। शनिवार तीन सितंबर को दुर्वाष्टमी विशेष दिन, ललिता सप्तमी और महालक्ष्मी व्रत इसी दिन से प्रारंभ हो जाएगा। और रविवार चार सितंबर को राधाष्टमी, ज्येष्ठा गौरी पूजा और भाद्रपद दुर्गाष्टमी मनाई जाएगी। बात करते हैं हम शुभ योगों के बारे में। इस सप्ताह रवि योग की भरमार है।
इस सप्ताह में रवि योग रहेगा सोमवार उनतीस अगस्त, मंगलवार तीस अगस्त, बुधवार इकतीस अगस्त, गुरुवार एक सितंबर, शुक्रवार दो सितंबर, रविवार चार सितंबर। सिर्फ एक दिन छोड़ के बाकी सारे दिन रवि योग। सर्वार्थ सिद्धि योग रहेंगे दो दिन, शुक्रवार दो सितंबर और रविवार चार सितंबर को। इस सप्ताह में और कोई भी शुभ योग नहीं है। अमृत सिद्धि योग, त्रिपुष्कर योग, गुरु पुष्य योग, रवि पुष्य योग, विवाह मुहूर्त कुछ भी नहीं है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं साप्ताहिक राशि फल की और साथ साथ आपको बताएंगे गणेश उत्सव से संबंधित राशि अनुसार उपाय और आपको तीन विशेष पर्वों के बारे में भी बताएंगे, उनके उपायों के बारे में। तो चलिए शुरुआत करते हैं साप्ताहिक राशिफल की। पहली राशि मेष के साथ में। ये सप्ताह अच्छा रहेगा, कार्यक्षेत्र की स्थिति अनुकूल रहेगी, खास लोगों से संपर्क से लाभ होगा, पुराने रोगों से निजात मिलेगी, कारोबारी लाभ बढ़ेगा। उपाय क्या करें? गणपति पर मसूर चढ़ाएं। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। ये सप्ताह भ्रामक रहेगा, मन में बेचैनी रहेगी, हड्डी से जुड़े रोग सताएंगे, प्रयास सफल रहेंगे, नौकरी में प्रदर्शन सुधरेगा, साज सज्जा पर खर्चा होगा। उपाय क्या करें? गणपति पर गुलाबी फूल चढ़ाएं। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनाई की बात करेंगे। ये सप्ताह अनुकूल रहेगा, कार्यक्षेत्र की स्थिति सुधरेगी, इंटरव्यू में सफलता मिलेगी, सुख सुविधाएं बढ़ेंगी, लघु यात्रा के योग हैं, खर्चों में वृद्धि होगी। उपाय ये करें कि गणपति पर दुर्वा चढ़ाएं। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। सप्ताह सकारात्मक रहेगा, कारोबारी विकास होगा, नौकरी में वेतन वृद्धि के योग हैं, दाम्पत्य में उतार चढ़ाव रहेगा, सिरदर्द के कारण परेशानी रहेगी। उपाय ये करें कि गणपति पर खीर का भोग लगाएं। समय है विशेष पर्व के उपाय का और पहला पर्व है गणेश चतुर्थी, खास पर्व। तो क्या करें आप? आईने में अपनी शक्ल देखकर उसे गणपति मंदिर में दान दे दीजिए, चढ़ा दीजिए। कलंक चतुर्थी का ये उपाय है, कलंक से निश्चित मुक्ति मिलेगी। बात करेंगे पांचवें राशि सिंह यानी कि लियो की। ये सप्ताह मिला जुला रहेगा, दफ्तर में पदोन्नति के योग हैं, संचित धन में गिरावट से चिंतित रहेंगे, लघु यात्रा के योग हैं, कारोबारी प्रदर्शन सुधरेगा। उपाय क्या करें? गणपति पर बेलपत्र चढ़ाएं। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गों की बात करते हैं। ये सप्ताह शानदार रहेगा, सामाजिक रुतबा बढ़ेगा, आत्मबल में वृद्धि होगी, दाम्पत्य मधुर रहेगा, व्यापार में बड़ा धन लाभ होगा, अनाशक अनाशक अनावश्यक तनाव से बचें। उपाय ये करें कि गणपति पर पान का पत्ता चढ़ाएं। सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। ये सप्ताह लाभकारी रहेगा, रोजगार में लाभ होगा, निजी जीवन में बदलाव आएगा, प्रेम जीवन सुधरेगा, सेहत नरम रहेगी, बढ़ते खर्चों से परेशान रहेंगे। उपाय ये करें कि गणपति पर इत्र चढ़ाएं। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। सप्ताह मिश्रित रहेगा, उम्मीदों से अधिक कारोबारी लाभ होगा, योजनाएं सफल रहेंगी, संपत्ति का क्रय विक्रय सफल रहेगा, संतान को पूरा समय देंगे। उपाय ये करें कि गणपति पर गुड़ का भोग लगाएं। समय है पर्व के उपाय का और ये पर्व है ऋषि पंचमी। क्या करें आप? सप्त ऋषि और देवी अरुंधति पर पांच फल चढ़ाएं और चढ़े हुए जो फल हैं किसी कन्या को दान दे दें, इससे सुख सुविधाओं में वृद्धि होगी। बात करेंगे नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की। ये सप्ताह सफलतादायक रहेगा, वित्तीय स्थिति सुधरेगी, संपत्ति में वृद्धि के योग हैं, रिश्तेदारों से संबंध सुधरेंगे, सभी कामकाज में सफलता मिलेगी। उपाय ये करें कि गणपति पर केसर से तिलक करें। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की बात करेंगे। सप्ताह खर्चीला रहेगा, जीवन शैली पर खर्चा होगा, नौकरी में बड़े कारभार से तनाव रहेगा, शुभ कार्यों पर खर्चा होगा, छात्रों को वंचित परिणाम मिलेंगे। उपाय ये करें कि गणपति पर बादाम चढ़ाएं। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। सप्ताह संघर्षशील रहेगा, कार्यक्षेत्र की स्थिति सुधरेगी, समय प्रबंधन का ध्यान रखें, लाभ के मौके मिलेंगे, संतान से खुशखबरी मिलेगी, छात्र सफल रहेंगे। उपाय ये करें कि गणपति पर नारियल चढ़ाएं। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसिस की बात करेंगे। सप्ताह तनावपूर्ण रहेगा, मानसिक तनाव रहेगा, भाषा पर काबू रखें, कारोबारी यात्रा जो है वो सफल रहेगी, दाम्पत्य में गर्मजोशी रहेगी, पढ़ाई में चुनौतियां आएंगी। उपाय ये करें कि गणपति पर गेंदा के फूल चढ़ाएं। तो दोस्तों अब समय है पर्व विशेष उपाय का, और ये पर्व है दुर्वाष्टमी। क्या करें आप? मौली में बंदी ग्यारह दुर्वा पर सिंदूर लगाकर गणपति के मस्तक पर मुकुट के रूप में चढ़ाएं, इससे आर्थिक संकट दूर होंगे। तो दोस्तों हमने बात की साप्ताहिक राशिफल की, आपको पूरी जानकारी दी, और ये जो साप्ताहिक राशिफल रहा ये रहा सोमवार उनतीस अगस्त दो हज़ार बाईस से रविवार चार सितंबर दो हज़ार बाईस तक। ऐसे ही एपिसोड्स को लेकर कल आपसे फिर मुलाकात होगी। आज के लिए बस इतना ही, इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।